hello everyone, एक बार फिर से Nursing Education के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं मोस्ट Important Questions के बारे में। ये आपको क्वेश्चंस लाइव अभी मिलेंगे, साथ ही साथ आपको प्रत्येक क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश करना और प्रत्येक क्वेश्चंस में आपको राइट एंड रॉन्ग आंसर के बारे में हम बताएंगे कौन सा आंसर राइट है, और आपको सेल्फ इवेल्युएशन करना है कि कितने क्वेश्चंस आप वो राइट कर रहे हैं। और उसके बाद में एक आपका कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर करें कि कितने क्वेश्चंस है वो आपके राइट हुए हैं। तो यहाँ पर Rajsthan CHO हो या फिर एमपी CHO हो, CHO के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही Important Questions हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस Live question session को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और, अ, जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आज का। आपको फिक्स टाइम दिया जाएगा और आंसर आपको, अ, देना होगा। तो यहाँ पर लाइव, अ, फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, anemometer is use to measure. Anemometer होता है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है, किसके लिए मेजरमेंट किया जाता है एनेमोमीटर की सहायता से। तो यहाँ पर option A air temperature and option B air velocity, option C humidity and option D air pollution. तो आप जल्दी कमेंट करें अपना राइट आंसर क्या रहने वाला है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, राइट आंसर क्या रहेगा, तो option B is the right answer. आपका ऑप्शन बी है वो यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। सी एच ओ के पर्सपेक्टिव से Important Question है, एनेमोमीटर है वो एयर वेलोसिटी के लिए आपका मेजर जो है एयर की जो वेलोसिटी है उसको मेजर करते हैं किसकी सहायता से, यहाँ पर एनेमोमीटर से। ठीक है, नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं अपन। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा syphilis infection is caused by. जो सिफिलिस इन्फेक्शन होता है वो किसके, अ, इसका जो कॉज है वो क्या रहने वाला है, वायरस, फंगस, स्पायरोचेट या प्रोटोजोआ। तो यहाँ पर, अ, राइट आंसर क्या रहेगा, आप जल्दी कमेंट में कमेंट कीजिए। तो सिफिलिस की हम बात करेंगे तो इसका एग्जैक्ट जो आंसर होता है, राइट कॉज होता है, वो होता है ट्रेपोनम, अ, ट्रेपोनमा पैलिडियम। बट यहाँ पर जो है इसको क्या बोलते हैं, ट्रेपोनमा पैलिडियम को स्पायरोचिट भी बोलते हैं। तो यहाँ पर जो option C is the right answer रहेगा, स्पायरोचिट। ठीक है, तो यहाँ पर Important Question है जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है सिफिलिस के बारे में। ठीक है, तो ये, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा which of the following is one of the component of a solution present in blood transfusion bag.
जो नीचे आपको दे रखे हैं कुछ सॉल्यूशन जिसको इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सॉल्यूशन है वो ब्लड ट्रांसफ्यूजन बैग है उसमें प्रेजेंट रहता है। तो क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आंसर आप देखिए, option A sodium citrate, option B heparin and option C EDTA and option D warfarin. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा, एक बार फिर से आप क्वेश्चंस को रीड कीजिए। Which of the following is mo one of the component of a solution present in blood transfusion bag. तो यहाँ पर ऑप्शन एक बार फिर से देख लीजिएगा। Option A sodium citrate, option B heparin and option C EDTA and option D warfarin. तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर रहेगा अपना option A is the right answer, sodium citrate. यहाँ पर आपको एक जैसे कि किसी भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन जो बैग होता है उसके अंदर सीपीडी आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। सीपीडी करके जो है आपका जो है इसमें जो है क्या करते हैं सॉल्यूशन मिलाते हैं। जैसे सी का मीन्स सिट्रेट हो गया, फॉस्फोरस हो गया और डी का मीन्स डेक्सट्रोज। तो यहाँ पर जो तीन चीज़ें मिलाई जाती है, तो यहाँ पर इसमें जो इस जो है राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा hospice is the treatment concept of. तो ये क्वेश्चन है दोस्तों जो अभी फिलहाल महाराष्ट्र का जो एग्जाम हुआ है सी एच ओ महाराष्ट्र, उसमें आपको पूछा गया था कि हॉस्पाइस का मीन्स क्या होता है। तो ऑप्शन ए आपके सामने है terminally ill cancer patient, option B psychiatric patient, option C cardiac patient and option D all of these. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा, तो हॉस्पाइस का मीन्स होता है टर्मिनली इल कैंसर पेशेंट या फिर जो भी टर्मिनली इल पेशेंट होते हैं उसकी जो है मीन्स होता है हॉस्पाइस। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट ए आंसर जाएगा। तो यहाँ पर I hope ये समझ में आ गया होगा, हॉस्पाइस का means terminally terminally ill cancer patient. Next आपका क्वेश्चन रहेगा which among the following patient require a sodium restricted diet. तो इनमें से कौन सा पेशेंट है जिसको हम सोडियम रेस्ट्रिक्ट जो है रेस्ट्रिक्टेड डाइट देंगे? Patient with fracture, patient with heart failure, option C patient with gastroenteritis, option D patient with inflammatory disease. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा, आप जल्दी अपना आंसर दीजिए। तो हम राइट आंसर की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है ऑप्शन जो है B is the right answer, patient with heart failure. Heart failure का जो पेशेंट होता है उसमें हम सोडियम रेस्ट्रिक्टेड डाइट देते हैं मोस्टली। क्यों? क्योंकि जब सोडियम की डाइट देंगे तो सोडियम है वो अपना जो है फ्लूइड जो वाटर है उसको रिटेंशन करेगा और वाटर रिटेंशन की वजह से जो है ब्लड वॉल्यूम है बॉडी का जो है ऑलरेडी यहाँ पर हार्ट फेलियर में बढ़ा गया है, ब्लड जो है पंप है वो नहीं कर रहा है, हार्ट फेल हो रहा है। जैसे आप सोडियम रेस्ट्रिक्ट डाइट देंगे तो वो वाटर को फिर से अब्जॉर्ब करेगा और यहाँ पर जो फ्लूइड वॉल्यूम है बॉडी का वो इंक्रीज करा है, जिससे हार्ट फेल फेलियर है उसकी जो और ही कंडीशन है वो बदतर होती जाएगी। तो इस कंडीशंस के कारण यहाँ पर जो हार्ट के फेलियर के पेशेंट में सोडियम की जो डाइट है वो रेस्ट्रिक्ट की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्वेश्चन सिक्स आपके सामने है, which of the following is not a skin traction. इनमें से कौन सा है वो स्किन ट्रैक्शन नहीं है। Option A Buck's extension, option B sorry Buck's traction, option B Bryant traction, option C Russell traction and option D Crutchfield traction. तो यहाँ पर स्किन ट्रैक्शन का पूछा है, इनमें से कौन सा नहीं है, आप जल्दी आंसर कीजिएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों, राइट आंसर अपना रहेगा option D is the right answer. जो क्रचफील्ड ट्रैक्शन होता है वो स्किन नहीं, वो उसको बोलते हैं स्केलेटल ट्रैक्शन। और इसका यूज है वो किस में आता है, जो कि सर्वाइकली सर्वाइकल इंजरी होती है तो उस दौरान इसमें जो है यूज़ किया जाता है क्रचफील्ड ट्रैक्शन। तो यहाँ पर ये क्वेश्चंस का राइट आंसर क्या रहेगा, D option is the right answer. Next आपका क्वेश्चन है seven, while cleaning eye it has to be cleaned from. आप आई क्लीनिंग कर रहे हैं, मान लो कि आप किसी भी पेशेंट या फिर न्यूबॉर्न बेबी की आप आई क्लीनिंग कर रहे हैं, तो आपका जो है क्लीनिंग का जो है फॉर्म क्या रहेगा, जैसे कि ऑप्शन ए में दे रखा है inner canthus to outer canthus, outer canthus to inner canthus and option C middle of the eye to outer canthus, option D middle of the eye to inner canthus. तो मैं आशा करता हूँ ये क्वेश्चन प्रत्येक स्टूडेंट का सही होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है option A is the right answer, inner canthus to outer canthus. आपकी ये जो आई है इसकी जो ये इनर कैंथस है, ये इससे इससे आउटर कैंथस की ओर आपको क्या करना होगा, आई को क्लीन करना होगा। और जब आप आई क्लीन कर रहे हैं तो एक आप स्वाब लेते हैं तो एक आई से क्लीन करना, नेक्स्ट दूसरा स्वाब लेना, दूसरी आई को क्लिक करते हैं, क्लीन करते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा eight, while wearing sterile gloves first glove to be worn in hand. आप वेयर कर रहे हैं ग्लो को जो कि स्टेराइल है, तो सबसे पहले आप कौन से हैंड में आप ग्लो पहनेंगे। ऑप्शन ए है आपका हैंड, जो एनी हैंड, किसी भी हाथ में पहन लो। ऑप्शन डी डोमिनेंट हैंड, आपका जो डोमिनेंट हैंड है उसमें पहनोगे, या फिर option C non dominant hand and option D always right hand. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, आप जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करेंगे दोस्तों, तो राइट आंसर क्या रहेगा, तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा option C is the right answer. हमेशा याद रखना, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है और अभी भी नेक्स्ट पूछा जा सकता है कि आप जब भी वियरिंग करते हो ग्लोव्स, तो यहाँ पर सबसे पहले आप नॉन डोमिनेंट हैंड में यहाँ पर वियर करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आपका question nine, the method use for administrating medical medication into the ear is called. आप मेडिसिन है वो किसमें कर रहे हैं, ईयर में आप एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो उस कंडीशंस को क्या बोलेंगे? ऑप्शन ए है आपका instillation, option B injection, option C inhalation, option D infiltration. तो यहाँ पर जो है ईयर में आप मेडिसिन एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो इस कंडीशन को क्या बोलेंगे? तो आप जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो सभी जो है स्टूडेंट का जो है आंसर राइट आ रहा होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए है वो राइट आंसर रहेगा इंस्टिलेशन। आप इंस्टिलेशन मीन्स किसी भी बॉडी कैविटी में आप ड्रॉप बाय ड्रॉप आप यदि कोई ड्रग है वो एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो उस कंडीशंस को बोलेंगे इंस्टिलेशन। और इंजेक्शन के द्वारा आप आईएम जो कि मसल्स के अंदर जो है आप जो है इंजेक्शन के द्वारा जो है मेडिसिन एडमिनिस्ट्रेट करते हैं। इनहेलेशन मीन्स आप जैसे कि अस्थमा का पेशेंट है या फिर किसी भी रेस्पिरेटरी कंडीशंस में इनहेलर या फिर एमडीआर जो मल्टी डोज इनहेलर है वो इस कंडीशन में इनहेल करवाया जाता है, गैस फॉर्म में वो करते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा टेन, नॉर्मल प्लांटर जो है Babinski reflex response in adult is. Adult का पूछा है कि अडल्ट में यदि बाबिन्स्की रिफ्लेक्स रेस्पॉन्स कर रहा है तो वो क्या होगा? तो यहाँ पर है option A flexion of arm at elbow, option B extension of arm at elbow and option C extension of leg at knee and option D bending of toe downward. तो यहाँ पर जो है नॉर्मल जो है प्लांटर जो रिफ्लेक्स जो है बाबिन्स्की वो एडल्ट में हम बात करेंगे तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी होगा। जैसे ही आप उसके हील की ओर जैसे कोई भी नुकीली चीज़ उसको घुमाएंगे आउटर टू जो, तो उस कंडीशन में वो अपना जो है टॉय है वो बेंड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है डी राइट आंसर जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा इलेवन, विजुअल जो है एक्यूटी आप can to can be assessed with. तो यहाँ पर विजुअल जो आपकी एक्यूटी किससे आप जो है असेस कर सकते हैं, इसमें ऑप्शन ए है ophthalmoscope, option B Snellen chart, option D C goniometer and option D refractometer. तो यहाँ पर विजुअल है आप कैसे चेक कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप सभी जो है स्टूडेंट का राइट आंसर आ रहा है, option B is the right answer, Snellen जो है चार्ट है उसकी सहायता से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा ट्वेल्व, ये क्वेश्चन है Kussmaul breathing is a deep and laboured breathing pattern of associate with. Kussmaul respiration क्या होती है कि जब क्लाइंट ब्रीथिंग उसकी डेप्थ और ब्रीथिंग की रेट है वो दोनों ही इंक्रीज हो जाती है तो उस कंडीशंस को बोलते हैं कुसुमाल रेस्पिरेशन। और ये किस में देखी जाती है, डायबिटीज़ कीटोएसिडोसिस या फिर हेपेटाइटिस या फिर हेपेटोमेगाली या फिर एक्यूट रीनल फेलियर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा आप जल्दी बताएं।
तो राइट आंसर की हम बात करेंगे तो right answer option A is the right answer. Diabetic जो कीटो एसिडोसिस के पेशेंट होते हैं उसमें जो है कुसुमाल रेस्पिरेशन आपका देखा जाता है। नेक्स्ट आपका question, sudden fall of temperature is called. Body temperature है वो सडन फॉल हो रहा है तो उस कंडीशंस को क्या कहेंगे? क्राइसिस कहेंगे, लाइसिस कहेंगे, रिलैप्स कहेंगे या फिर क्वार्डिटीन कहेंगे। तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा क्या रहेगा, आप जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा option A is the right answer, crisis बोलते हैं उसको। यदि सडन हो रहा है, यदि जिग जैग मैनूवर में हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है, तो उस कंडीशंस को बोलेंगे लाइसिस। तो ये आपको ध्यान रखना होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से पूछा जा सकता है। Next, universal precaution in hospital involve. Hospital में जो यूनिवर्सल आप प्रिकॉशन, अ, जो है कर, अ, प्रिकॉशन कर रहे हैं तो उसमें, अ, कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व होती है? ग्लोविंग या फिर मास्क एंड गाउनिंग और हैंड वॉशिंग या ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी कमेंट में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। तो यहाँ पर ऑल ऑफ दी यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, if a narrow cuff is used for measure BP then what will be outcome. आप पेशेंट की बीपी ले रहे हैं, उस कंडीशन में आपने यदि बीपी कफ है वो नैरो, अ, कर दिया है तो उस कंडीशन में आपका जो आउटकम क्या रहेगा। ऑप्शन ए है actual reading will be obtain, false high reading will be obtain, false low reading will be obtain, BP can't measure. तो यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, बट कंफ्यूज होने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है, ये ध्यान रखना हमेशा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B is the right answer, false and high BP. आप नैरो कफ करेंगे तो यहाँ पर फॉल्स और हाई बीपी आएगी। तो यहाँ पर जो है option B is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ने गया, infection occur following treatment modality और procedure in is known as. तो यहाँ पर क्या है, क्या रहेगा, क्वेश्चंस को पहले ध्यान से पढ़िएगा। काफ़ी क्वेश्चंस, अ, इसमें काफ़ी स्टूडेंट ए बता रहे हैं, काफ़ी बी बता रहे हैं, तो इस क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन 16 में क्या दे रखा है कि infection occur following treatment modality और procedure is known as. Following treatment और यहाँ पर प्रोसीजर का पूछा गया है, उस दौरान आपका जो है इन्फेक्शन होता है उस कंडीशंस को क्या बोलेंगे। तो ऑप्शन ए है आपका iatrogenic infection, nosocomial infection, concurrent infection और फॉर्मिट इन्फेक्शन। तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा, तो यहाँ पर जो है राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन। क्यों रहेगा? क्योंकि यहाँ पर प्रोसीजर के दौरान डॉक्टर्स या फिर कोई हेल्थ केयर प्रोवाइडर आपका प्रोसीजर कर रहा है, उस दौरान यदि कोई इन्फेक्शन हो जाता है उसकी वजह से, तो उसको बोलते हैं आइट्रोजेनिक इन्फेक्शन।
Nosocomial infection, hospital acquired infection, जो भी किसी पेशेंट या फिर द्वारा आपको जो है इन्फेक्शन होता है सेकेंडरी, और उसके बाद में आपका जो फॉमिट है वो किसी जैसे कि आप बर्तन है उसका खाना खिला रहे हैं, उस दौरान यदि कोई इन्फेक्शन है वो होता है तो फॉमिट इन्फेक्शन बोलते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। Next question, the drug use in paracetamol acetaminophen poisoning. आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एसेंशियल ड्रग आपका टॉपिक है उसके अंतर्गत ये आता है। पैरासीटामोल जो है ड्रग है वो पॉइजनिंग है, उसमें आप क्या यूज़ करेंगे, नालोक्सोन करेंगे या एसिटाइल सैलिसिलिक जो सैलिसिलिक एसिड करेंगे या फ्लूमाजीन करेंगे या फिर एन एसिटाइल सिस्टीन करेंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा option D is the right answer, N acetyl cysteine. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पैरासीटामोल का जो है आपका जो पॉइजनिंग में आप यूज़ करते हैं, ठीक है, एंटीडोट है, ठीक है, तो ध्यान रखना होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा C PAP stand for, C PAP के स्टैंड के जो इसकी फुल फॉर्म क्या रहेगी, continue permanent airway pressure, option B है continue positive airway pressure, option C जो है continuous prolonged airway pressure and option D continuous जो पैसिव एयरवे प्रेशर। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर रहेगा option B is the right answer रहेगा, कंटिन्यू पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ठीक है, ये ध्यान रखना होगा, काफ़ी अच्छा जो क्वेश्चन है पूछा जा सकता है। Regulation of pH within the body is done by, pH का रेगुलेशन है बॉडी के अंदर कौन करता है, option A spleen, option B liver, option C heart and option D kidney. तो यहाँ पर जो है राइट आंसर रहेगा किडनी, किडनी के द्वारा है जो पीएच का मेंटेन किया जाता है बॉडी में, ये ध्यान रखना होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका लास्ट आज के इस टेस्ट प्रैक्टिस का, एस्थेनो एस्थेनोस्पर्मिया किसे कहते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कंफ्यूज नहीं होना है। Option A failure to produce जो है semen, option B absence of sperm from the semen, option C reduce sperm motility and option D presence of sperm with abnormal. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के जो राइट आंसर देने की आप जल्दी कोशिश करें, क्या रहेगा राइट आंसर। सभी का राइट आंसर तो नहीं आ रहा है, कुछ यहाँ पर बोल रहे हैं ऑप्शन बी, कुछ सी। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करेंगे तो राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा। स्पर्म की जो मोटिलिटी है वो रिड्यूस होना उसको बोलते हैं एस्थेनोस्पर्मिया। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जा सकता है। तो आज के इस जो है टेस्ट प्रैक्टिस में हमने अच्छे ट्वेंटी क्वेश्चंस के बारे में जो है डिस्कशन किया। आप कितने क्वेश्चंस इसमें से आपके रॉन्ग हुए, कितने राइट हुए, वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। और वीडियो अगर आपको ये पसंद आया तो इसको लाइक करें, साथ ही साथ अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें, ये आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मिलते हैं ऐसे ही इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी फ्रेंड्स स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you friends.